हेलो फ्रेंड्स हेलो फ्रेंड्स वेलकम माई चैनल आज हम छोटे बच्चों की राइटिंग स्कील और उन्हें किस तरीके से राइटिंग करना सिखाए इसके बारे में बात करेंगे छोटे बच्ची जो कि नया नया लिखना सीखते हैं उनके लिए सबसे पहले जरूर है पैंसिल की ग्रिप पकड़नी आनी चाहिए इस तरीके से थ्री उंगली का यूज़ करके इस टाइब से इससे उनकी फिंगर्स की एक्सरसाइज भी और सबसे बेस्ट है अगर आप आपके छोटे बच्ची हैं जो नया नया लिखना सीक रही हैं पहली बाह लिखना सीक रही हैं तो उनने पहले कलर से प्राक्टिस कर आईए पहले color से Then pencil से उसके बाद pencil कैई इस color उनके हाथ में रहागिया उसके बाद वो जो कुछ चाहिए जैसे मरज़े चाहिए तो सबसे पहले उस ने यह सब करना शुरू किया किया था, कलर जो उनसे का मन करें इस तररीके से पैंसिल ऐसे होनी चाहिए उन्हें कहीए कि जितना टाइट हो सके वंद इसे कपिश करें जो उनसे मन में हो किट्स के मन में जैसे इमर्ची को ऐसा कर सकते हैं ट्रेस डॉटिड लाइन ट्रेस डॉटिड लाइन में हमें बच्चों से कहना है कि उन्हें वन डॉट से सेकंड डॉट तक जॉइंट करना है इस चोटे-चोटे डॉट है इनको जॉइंट करना है इस तरीके से और जब बच्चे को आप यह वर्क दोगे, तो पहले पू कलर से करें, ऐसे, कलर के साथ, वो पहले थोड़ा टेरा टेरा करेगा, इससे हूं की लाइज, आस, इस लाइज, स्टेंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, इन लाइनों पर डॉटों को फोलो करेंगे, इस तरीके से, इसे छोटे बच्चे जो कि नर्सले एडमीशन के लिए जाने वाले हैं, या फिर नर्सली में उनका एडमीशन होने वाला है, उनके लिए पैंसल पकड़ने आने बहुत जरूरी है, तो कलर्स और इन स्टेपों को फोलो करके, यह बहुत ज़्यादा जरूरी है, कि उनकी फिंगर्स के एक्सरसाइज बहुत अच्छे से हो सके, लिस अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरू जिससे की मेरी सारी नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुचे, इसके बाद आप बच्चों को मार्केट में ऐसी बुक्स बहुत एजिली अविलेबल होती है, ना हो तो आप इनके घर पे भी डिये वाई कर सकते हैं, जो इसके उपर भी एक वीडियो इसमें भी आप बच्चों के यह बुले कि सेम मंकी को मंकी की डॉट तक जोइंट करें, जैस लाइक, फर्स्ट कलर से के साथ, जब कलर से उनके प्रैक्टिस अच्छी हो जाए, उसके बाद पैंसिल के साथ, इस तरीके से, आप इन पिच्चर्स को घर पे भी ड्रो कर सकते ह इस तरीके से, इन से उनकी